तो कशिश का जवाब है कि सब जो है वो मोशनलेस रहेंगे। तो ऐसा तो होने वाला है नहीं कशिश, क्यों? क्योंकि अगर अब देखो कैसे मोशनलेस नहीं रहेंगे, अगर तुमने इसको मोशनलेस कर दिया तो टेंशन कितना हो जाएगा, एमजी का टेंशन हो जाएगा। अगर यहाँ पे टेंशन एमजी तो यहाँ का टेंशन एमजी होगा ना, तो अगर यहाँ का टेंशन एमजी हो तो इस पूरे वाले पे क्या लग रहा है, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है, इसको बैलेंस कौन करेगा, नीचे तो, नीचे से तो फ्रिक्शनलेस है, है ना। तो अगर तुम इस पूरे को देखोगे तो अगर टेंशन इधर लग रहा है तो इसको बैलेंस करने वाला कोई है ही नहीं, पीछे हॉरिजॉन्टल फोर्स कौन लगाएगा, इस सी बी और सी के सिस्टम पे टेंशन एक एक्सटर्नल फोर्स है, है ना। तो इसको पीछे की तरफ कौन फोर्स लगाएगा, कोई लगाने वाला नहीं। तो ये क्या करेगा, आगे जाएगा। जैसे ही ये आगे जाएगा तो अब ये क्या करेगा, तुम्हारा नीचे की तरफ जाएगा, क्योंकि जैसे ही आगे जाएगा तो रस्सी तुम्हारी लूज होगी, रस्सी तुम्हारी लूज होगी तो फिर यही नीचे जाकर के रस्सी को वो क्या करेगा, ये तुम्हारा नीचे चला जाएगा तो रस्सी तुम्हारी उसको जो वो हो गई है तुम्हारी लूज हो गई है, उसको फिर से टाइट करेगा। तो फिर इसको जो है वो टेक्निकली में भी ऊपर जाना पड़े। अच्छा बी के बारे में कुछ नहीं मालूम कि ऊपर जाएगा नीचे जाएगा। तुम कहोगे सर ए क्यों नीचे गया, बी भी जा सकता है। हाँ बी भी जा सकता है, मुझे नहीं मालूम कि ए जाएगा बी जाएगा, दोनों में से कोई एक तो जाएगा, हो सकता है दोनों ही जाए, अपने को नहीं मालूम, ठीक है। लेकिन अगर रस्सी लूज हो रही है तो रस्सी कहाँ एडजस्ट होगी, ए और बी के नीचे जाने में एडजस्ट होगी, ठीक है। ये वाली बात तुम्हें समझ में आ गई कि क्यों, क्यों ये तुम्हारा रेस्ट के अंदर नहीं रहने वाला, ठीक है। होपफुली तुम्हें समझ में आ गया और रेस्ट के अंदर ये हमारा नहीं रहेगा, ठीक है। अब हम शुरू करें इस क्वेश्चन को, देखो करते हैं। आ, तो इस पे मैं लिख देता हूं इक्वेशन, इसका मैंने एक्सेलरेशन मान लिया ए, ठीक है। तो मैंने इस पे लिखा इक्वेशन, नीचे एम जी, मैंने इसको नीचे मान लिया, नीचे जा रहा है ए से, ठीक है। एम जी माइनस में T is equal to M A, ठीक है। ये आ गया पहला इक्वेशन, ठीक है। अब यही टेंशन यहां पर भी होगा, और अब मैं इन दोनों पे, क्योंकि ये दोनों हॉरिजॉन्टल में तो सेम सी जाएंगे ना, ये ये वाली बात तुम जानते हो ना सर, ए और बी का एम जी एक दूसरे को बैलेंस आउट कर देगा। इतना सिंपल नहीं होता <laughs> अगर वो दोनों ही होते तो बैलेंस आउट कर देता, है ना। क्योंकि देखो अब अब चलो, अब तुम इस, तुमने ये वाला मुद्दा छेड़ ही दिया तो बता दूं तुम्हें ये वाली बात भी। अब कशिश को लग रहा है कि सर ये बी हो गया है, ये ए हो गया है, तो बस दोनों का मास बैलेंस आउट हो गया, मुद्दा खत्म। तो क्या ये ये इधर उधर क्यों जाएगा भाई? यहां पर जो तुम्हारी पुली है देखो, अगर ठीक है, अब अगर यहां पर ये बैलेंस आउट हो जाएगा, मैं मना नहीं कर रहा, ठीक है, यहां पर ये हो गया तुम्हारा बैलेंस आउट, तो फिर बैलेंस आउट हो गया तो ये टेंशन टी लग रहा है, टेंशन टी लग रहा है, तो ये रूट टू टी फोर्स किसको देना पड़ रहा है, रूट टू टी फोर्स ये देना पड़ रहा है इस सपोर्ट को, ये जो सपोर्ट है ये रूट टू टी इसको देना पड़ रहा है, और ये क्या है, फिक्स है, ये हिल नहीं सकता। लेकिन यहां पर अगर ये टेंशन टी है, ये टेंशन टी है, तो ये रूट टू टी का जो है ये फोर्स इसको देना पड़ रहा है, है ना, इसको एक टी इधर लग रहा है और एक टी नीचे लग रहा है, तो ये बोल रहा है मेरे पे टी इधर लगेगा तो मैं तो भाग जाऊंगा भाई, ठीक है, तो ये भाग जाएगा। अगर जैसे ही ये भागेगा तो फिर अब ये सारे सारे जो हैं वो रुके हुए नहीं रह सकते, ठीक है, क्योंकि जैसे इधर भागेगा तो रस्सी यहां से लूज होगी, रस्सी यहां से अगर लूज होगी तो ये वाला पार्टिकल नीचे जाएगा, नीचे जाएगा तो जरूर इस पे एक्सेलरेशन आया होगा, वेलोसिटी आई होगी, सब कुछ हुआ होगा। ये वाली बात समझ में आ रही है ना, ठीक है। तो अगर ये फिक्स होते तो ये बैलेंस रह पाते। होपफुली तुम्हें समझ में आ गया कि बैलेंस तो ये नहीं रहेंगे, ठीक है। तो अब मैं इरेजर लेकर के इसको पूरे कबाड़ को हटा दूं पहले, और फिर हम इसमें आगे बढ़ते हैं।
ठीक है, चलो तो एम जी माइनस टी, ठीक है सर, चलो ठीक है, तो M G minus T is equal to M A, है ना, ये हमारा पहला इक्वेशन आ गया। अब हम क्या लिखेंगे यहाँ पर, इस पर टेंशन टी आएगा। अच्छा हॉरिजॉन्टल दोनों इकट्ठे चलेंगे, ऐसा तो नहीं हो सकता ना कि सी आगे भाग गया, सी तो इसको बी को लेके चलेगा, बी, बी पे तो फोर्स हॉरिजॉन्टल में यही लगा रहा है सी, है ना, तो नॉर्मल सी आ रहा है, तो बी और सी का हॉरिजॉन्टल मोशन जो है वो इकट्ठा होगा। तो हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, इन दोनों को इकट्ठा बना लेंगे, ठीक है, बी प्लस सी, तो ये बी प्लस सी पे एक फोर्स आएगा इधर की तरफ, टेंशन का ये वाला फोर्स, ठीक है, पुली इसका हिस्सा ही है, तो एक वर्टिकल में भी आएगा, वर्टिकल में हम कंसर्न नहीं है क्योंकि वर्टिकल में हमारा फ्रिक्शन वगैरह तो है नहीं, तो अगर वर्टिकल में फ्रिक्शन वगैरह होता तो फिर हम नॉर्मल पे थोड़ा ध्यान देते, लेकिन यहाँ पर हमें वर्टिकल में नहीं चाहिए, हम सिर्फ हॉरिजॉन्टल फोर्स देख रहे हैं पूरे सिस्टम पे। तो क्या आया, एक टेंशन आया, तो टी, तो हम क्या लिखेंगे T is equal to two M. अब देखो अगर ये ए से नीचे जा रहा है, ठीक है, अब यहां पर आता है मेन ये कंस्ट्रेंट रिलेशन वाला काम, ठीक है, अगर ए यहां से ये नीचे जा रहा है तो ये वाली रस्सी भी तुम्हारी कहां से जाएगी, कितने से जाएगी, ए से जाएगी, है ना, ये वाली रस्सी भी तुम्हारी क्या जाएगी, कितने से जाएगी, ए से ही इधर की तरफ मूव करेगी, ठीक है। अब अगर, है ना, ये तो समझ में आ रहा है सभी को, अगर ये यहां से एक मीटर नीचे जाएगा तो इसको एक मीटर इधर आना पड़ेगा, तो ये तुम्हारा जो ब्लॉक सी है ये तुम्हारा उतना ही चलेगा जितना ये, ये एटलीस्ट ब्लॉक सी ना बोले, एटलीस्ट ये तो बोल सकते हैं कि ये तुम्हारा जो है ये वाला पार्ट तुम्हारा उतना ही चलेगा जितना ये वाला पार्ट नीचे जाएगा, ठीक है। अब इसको देखने की कोशिश करना, हाँ ये हो सकता है कुछ अलग मूव करे, है ना, ये तुम्हारा हो सकता है कुछ ए वन मूव कर जाए, है ना, ये जो तुम्हारा है ये सी जो ब्लॉक है उसको मैंने ए वन बोल दूं, ए सी बोल दूं, जो मर्जी बोल दूं, ठीक है। थोड़ा समझना यहाँ पे कंसंट्रेशन थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये आराम से गायब हो सकता है तुम्हारे। मैं दोबारा से एक बार बता दूं, हालांकि टाइम हमारे पास सिर्फ एक मिनट ही रह गया, मुझे इसको रिकनेक्ट करना पड़ेगा, मैं दोबारा से इसको बता दूं, सुनना जरा ध्यान से सुनना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट बात है। ये ए से नीचे गया तो ये वाला पार्टिकल ए से नीचे जा रहा है, ये वाला पार्टिकल भी ए से नीचे जा रहा है। अब ये इधर ए से नहीं जाएगा, इसको मैंने मान लिया ए वन से, ठीक है, इसको मैंने मान लिया कितने से, ए वन से। अब हम देखते हैं अगर मैं पुली को फिक्स कर दूं तो मैं क्या बोलता हूं, अगर ये पुली फिक्स है तो हमारे लिए बड़ा आसान होता है। हम क्या बोलते हैं, अगर ये पुली फिक्स है तो मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा था, मैं ये कहने की कोशिश कर रहा था, अगर ये पुली फिक्स हो तो बड़ा आसान होता है हमारे लिए। हमने हमने दो ही कंसेप्ट सीखे थे ना, हमने क्या सीखा था कि अगर पुली ऐसी हो तो हम जानते हैं जो सेंटर का होता है वो इन दोनों का एवरेज होता है, है ना, और सेंटर वाले को पॉजिटिव लेते हैं, जैसे ए सी is equal to क्या लिखेंगे यहाँ पे, ए टू माइनस में ए वन बाई टू लिख देंगे। और हमने सीखा कि अगर पुली फिक्स है तो जितना, अगर ये ए से इधर जा रही है तो ये वाली ए से ऊपर ही जाएगी, ठीक है। लेकिन ये हमने नहीं देखा कि पुली मूव भी कर रही है और ऐसी नहीं है, ठीक है। हाँ हालांकि हमने देखा, मैं ऐसा नहीं कर रहा, हमने नहीं देखा हुआ, ठीक है, लेकिन फिर भी तुम्हें याद नहीं होगा कि पुली ऐसी है, या फिर मैंने एग्जाम्पल नहीं लिया होगा मैं भी, ठीक है। तो पुली, पुली मूव कर रही है लेकिन पुली इस तरह से नहीं है, पुली इस तरह से है, ठीक है। तो ऐसे वाले सूरत हाल में क्या करते हैं हम, पुली के, हम ये फिक्स वाला ही फॉर्मूला यहाँ पे फंडा लगाते हैं, ठीक है, लेकिन फिक्स तो है नहीं पुली, तो पुली के फ्रेम में काम करते हैं, पुली के फ्रेम में काम करते हैं, फिर वहां से आसानी से बात बन जाती है। तो यहां पर मैं क्या कहूंगा कि मैं पुली के फ्रेम में अगर देखूंगा तो मैं क्या कहूंगा पुली के फ्रेम में जितने से ये रस्सी इधर जा रही है उतने से ये रस्सी ऊपर की तरफ जाएगी, ठीक है, क्योंकि अगर पुली के फ्रेम में काम करेंगे तो पुली रेस्ट में आ जाएगी, अगर पुली रेस्ट में आ गई तो जितना इसका होगा उतना ही इसका होगा, ठीक है। अब देखना जरा, ये भाग रहा है पॉइंट आगे ए से और पुली भाग रही है इधर ए वन से, तो पुली को क्या लगेगा, ये ए माइनस ए वन से इधर की तरफ जा रहा है, तो पुली इसको भी क्या बोलेगी, तू भी भाई ए माइनस ए वन से ऊपर की तरफ चल, ठीक है। तो पुली के फ्रेम में ये ए माइनस ए वन से ऊपर की तरफ आ जाएगा, तो ग्राउंड फ्रेम में भी ये ए माइनस ए वन से ही ऊपर की तरफ आएगा, ठीक है, क्योंकि पुली का तो एक्सेलरेशन हॉरिजॉन्टल ही है। ये वाली बात समझ में आ रही है, बड़ी क्रिटिकल बातें हैं ये, ठीक है। तो सुनना जरा, दोबारा से सुनना, इस वाले पार्टिकल का एक्सेलरेशन ए था, है ना, ए का, तो इस वाले पॉइंट का भी ए हो गया, क्योंकि ये पुली फिक्स है तो इसका भी ए हो गया। ये वाली पुली तुम्हारी मूवेबल है क्योंकि सी से अटैच है, तुमने मान लिया सी का एक्सेलरेशन ए वन हो गया। तो इस पुली के फ्रेम में, क्योंकि ये पुली मूवेबल, हम पुली के फ्रेम में देखेंगे तो ये वाला पॉइंट भाग रहा है ए से, पुली खुद भाग रही है ए वन से हॉरिजॉन्टल, तो पुली को लगेगा कि ए माइनस ए वन से उधर भाग रहा है, तो पुली क्या कहेगी, तू भी ए माइनस ए वन से ऊपर की तरफ आता है, यानी कि मुझे ब्लॉक बी का एक्सेल, जो मुझे एक्सेलरेशन ऑफ बी है वो विद रिस्पेक्ट टू पुली मिल गया, वो कितना होगा, ए माइनस में ए वन ऊपर की तरफ, और पुली का खुद का कहां है, हॉरिजॉन्टल में, तो पुली का अगर हॉरिजॉन्टल में है तो एक्सेलरेशन ऑफ ब्लॉक ग्राउंड के फ्रेम में भी कितना हो जाएगा, ए माइनस ए वन, कौन सी डायरेक्शन में, वाई डायरेक्शन में, है ना। हाँ जरूर एक हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट भी आएगा, ठीक है, वो भी हम यहां पर लिखेंगे, लेकिन वो तो हम जानते ही हॉरिजॉन्टल हम पहले ही निकाल चुके हैं, तो उसका कोई टेंशन नहीं हमें, ठीक है। ये वाली बात तुम्हें समझ में आई है, होपफुली तुम्हें ये वाली बात समझ में आ गई होगी कैसे इसमें काम करते हैं, ठीक है। नहीं समझ में आई तो दोबारा दोबारा इसको करके देखना, ठीक है, कोई डाउट आए तो मेरे से पूछना, ठीक है। तो अब अगर हम यहाँ पे चलें तो ये मैंने ये यहाँ पे रिलेशन बना दिया, ठीक है। हमने एक इक्वेशन, दो इक्वेशन हमने पहले लिख दिए थे, एक ये हो गया एम जी माइनस में T is equal to M A, और हॉरिजॉन्टल पे हमने यहाँ पे लिख दिया बी प्लस सी को इकट्ठा करके, बी प्लस सी का मास कितना हो गया, फिर मास हो गया था टू एम, और टेंशन एक फोर्स था T is equal to two M, और इसका एक्सेलरेशन कितना हो गया, इसका एक्सेलरेशन हो गया ए वन। तो ये हमारा आ गया सेकंड इक्वेशन, ठीक है। अब हमारा रह गया थर्ड इक्वेशन, वो मैं लिखूंगा ब्लॉक बी के ऊपर, तो ब्लॉक बी के ऊपर लिखूंगा टेन, टेंशन टी ऊपर की तरफ, ठीक है, माइनस में एम जी नीचे is equal to block B का मास एम, और इसका एक्सेलरेशन कितना है हमारा, इसका एक्सेलरेशन है ए माइनस ए वन ऊपर की तरफ, तो ए माइनस में ए वन, ये हो गया हमारा इक्वेशन नंबर थर्ड। अब हम इन तीनों को सोल्व करते हैं, मैं पेन का कलर चेंज कर लेता हूँ, ठीक है। तीनों को सोल्व करेंगे तो यहाँ पर अगर हम देखें तो मेरे ख्याल से हमें निकालना क्या है, यहाँ पर हमें निकालना है एक्स, सभी का एक्सेलरेशन निकालना है, तो हमें ए वन और ए दोनों ही निकालने हैं बेसिकली, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, टेंशन को हटा दें, टेंशन तो हमें नहीं चाहिए, तो एक काम करते हैं यहाँ पर जो है, हम्म, कैसे सोल्व करें इसको, आ, मेरे ख्याल से पहले हम एक काम करते हैं, टी को तो हम आसानी से रिप्लेस कर देंगे, तो मैं वन और थ्री को माइनस कर देता हूँ, ठीक है। तो अगर हम वन और थ्री को माइनस करेंगे तो मेरे ख्याल से ए वन हमारा निकल करके आ जाना चाहिए, ठीक है। तो वन माइनस में अगर मैं थ्री करूं तो क्या निकल करके आ रहा है, एम जी और M G two M G हो जाएगा, टेंशन और टेंशन ऐड हो जाएगा which will be कितना हो जाएगा, है ना, ये माइनस का टी और माइनस का टी तो माइनस का टू टी हो जाएगा, ठीक है। और एम ए और एम ए कट जाएगा और ये एम ए वन बचेगा, ठीक है। तो यहाँ से हम क्या लिखेंगे, two M G is equal to two T, T का वैल्यू टू एम ए है तो ये हो जाएगा फोर एम ए, उधर जाके प्लस हो जाएगा तो ये कितना बन जाएगा फाइव एम ए वन, तो एम से एम कट जाएगा तो ए वन का वैल्यू यहाँ पे आ जाएगा तुम्हारा फोर, ठीक है, ए वन का वैल्यू फोर यानी कि फोर आई कैप, ठीक है। ए वन तो हॉरिजॉन्टल था ना, तो ए वन आ गया तुम्हारा फोर, ठीक है, ए वन फोर आ गया। आगे देखो जरा, ठीक है, तो आगे अगर हम देखें यहाँ पर, अगर ए वन फोर आ गया तो बाकी हम आसानी से निकाल सकते हैं। कैसे निकालूँगा मैं, अगर मेरा ए वन आ गया तो अब मेरा ये भी आ जाएगा, है ना। हम्म, कैसे इसमें निकाल लें, हम्म, टेंशन निकाल लें, टेंशन कितना हो गया फिर, टेंशन हमारे यहाँ से हो गया है टू एम ए वन यानी कि एट एम, तो टेंशन हो गया एट एम, तो टेंशन इसको पुट कर देंगे, एट एम उधर जाएगा कितना हो जाएगा नाइन एम, है ना, एट, एट एम, और ए वन का वैल्यू चार आया है ना अपना, ठीक है, चार जी आया क्या, नहीं चार ही आया ना, हाँ चार आया, चलो ठीक है। तो यहाँ पे हम पुट कर देंगे इसके अंदर, तो एम जी हो गया ten M, ten M minus में एट एम कितना हो गया टू एम, है ना। इसमें पुट करूँ तो मैं क्या लिखूंगा, टेन एम माइनस में eight M is equal to M A, तो यहाँ पे हो गया टू एम, तो ए का वैल्यू आ गया टू। तो अब सारे का आंसर आ गया, तो ए जाएगा नीचे से, अगर मैं सारों के लिए यहाँ पे लिखूं एक्सेलेरेशन, ठीक है, थोड़ा सा स्पेस कम है तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है। तो एक्सेलेरेशन अगर ए का देखोगे तो वो होगा ए नीचे की तरफ, तो ए नीचे की तरफ तो कितना हो गया टू माइनस का जे कैप। सी का होगा इधर की तरफ ए वन, तो एक्सेलेरेशन ऑफ सी कितना हो गया चार आई कैप, ठीक है। बी का दोनों होगा, बी का ऊपर भी होगा और सी के साथ हॉरिजॉन्टल में तो जा ही रहा है, तो चार आई कैप तो हो ही गया। अब इसका वर्टिकल वाला निकालेंगे तो वर्टिकल वाला होगा ए माइनस ए वन, तो ए था दो और ए वन है चार, तो माइनस का दो आ रहा है, माइनस का दो मतलब तुमने गलत माना है, हमने ऊपर माना तो ऊपर नहीं जाएगा नीचे जाएगा, तो नीचे जाएगा तो कितना हो जाएगा इसका भी माइनस का टू जे कैप हो जाएगा, ठीक है। तो यानी कि जब ये चार इधर जाएगी तो दो ये नीचे जाएगा, दो ये नीचे जाएगा, देखो एडजस्ट भी हो रहा है यहाँ पे आसानी से ना। जब ये पुली चार इधर जाएगी तो चार मीटर रस्सी तुम्हारी क्या हो गई है, लूज हो गई है, तो दो ये नीचे चली जाएगी, दो ये नीचे चली जाएगी, ठीक है। तो चार एडजस्ट कर लेंगे। देखो कितनी आसान, कितनी अजीब बात लग रही, दोनों दोनों नीचे जा रहे हैं, ठीक है। तो ये हमने कैसे निकाला कि हमने जो आंसर निकाला इसका, इसके एक्सेलरेशन का ए माइनस ए वो नेगेटिव आ गया, नेगेटिव मतलब वो नीचे की तरफ जाएगी। तो ये तीनों के आंसर आ जाएंगे, होपफुली तुम्हें समझ में आ गया होगा। तो इससे हमने क्या सीखा, हर एक क्वेश्चन से हम कुछ सीख रहे हैं अगर तुम ध्यान से देखो तो। तो इस वाले क्वेश्चन से हमने सीखा कि भाई अगर पुली फिक्स भी नहीं है, मूवेबल है, लेकिन सेंटर वो वाला सिनेरियो नहीं है, कुछ इस तरह का सिनेरियो है, तो तुम पुली के फ्रेम में एक ब्रांच का निकालो, दूसरी ब्रांच भी पुली के फ्रेम में उतने से ही जाएगी। तो आमतौर पर पुली हॉरिजॉन्टल में मूव कर रही थी, वो ब्लॉक ऊपर मूव करता है, तो वही वाला वर्टिकल डायरेक्शन में उसका ग्राउंड फ्रेम में भी बन जाता है। एक किसी ने डाउट पूछा, शायद मैं पूछ, देख लूं कि क्या पूछा है। सर दोनों सेम डायरेक्शन में हो तो ए माइनस ए वन क्यों? हाँ, क्योंकि सेम डायरेक्शन में माइनस करते हैं रिलेटिव में, है ना। अगर गाड़ी आगे नब्बे से जा रही है, तुम पीछे अस्सी से जा रहे हो, तो तुम्हें क्या लगेगा, गाड़ी दस से जा रही है, है ना।
गाड़ी को तुम नब्बे अस्सी एक सत्तर तो नहीं कर दोगे ना। तो सभी को समझ में आ गया मेरे ख्याल से ये वाला क्वेश्चन, ठीक है। मैं थोड़ा अलग सोच रहा था, ठीक है, हाँ नहीं यहाँ पे हटके नहीं सोचना, ये कोई स्टार्टअप नहीं है, ये पेपर है अपने को यहाँ पे कन्वेंशनल तरीके से सोचना है, ठीक है। चलो ठीक है, अब अगले क्वेश्चन पे मिलते हैं।